रूस और यूक्रेन के बीच चल रहा टकराओ अब और तेज हो गया है। रूस और यूक्रेन के बीच चल रहा है टकराओ का आज तीसरा दिन है और रूसी जवान यूक्रेन की राजधाने की बेद दाखिल हो चुके हैं। कि भारत चीन और UAE ने वोटिंग का बहिशकार कर दिया। लेकिन रूस के वीटो के चलते प्रस्ताव पास नहीं हो सका। 15 सदस्य सुरक्षा परिशद में 5 सथाई सदस्य हैं जबकि 10 आस्थाई सदस्य हैं। भारत इसका आस्थाई सदस्य है। इस बीच यूक्रेन के राश्पती वलादमीर जेलेंस्की ने एक वीडियो जारी कर कहा कि वो यूक्रेन नहीं छोड़ेंगे बलकि मैदान में डटे रहेंगे। साथ ही उन्होंने अमेरिका सहित यूरप देशों पर मुसीबत के समय यूक्रेन को अकेला छोड़ने का आरोब भी लगाया। इसके साथ ही जेलेंस्की ने उन देशों का शुक्रिया अदा किया जो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं। यूक्रेन के रक्षा मंत्राले ने बताया कि यूक्रेन ने रूस के 1000 से जादा सैनिकों को मार गिराया है। वहीं ब्रिटेन ने मरने वालों को लेकर एक अलग आंकड़ा जारी किया है। उनके मताबिक 3 दिनों में 450 रूसी सैनिक की जान गई है। यूक्रेन के 194 लोगों की मौत हुई है जिसमें 57 नागरिक शामिल है। सयुक्त राष्ट ने कहा है कि यूक्रेन में कम से कम 25 नागरिक रूस का निशाना बने हैं और 102 घायल हुए है। रूसी रक्षा मंत्राले ने दावा किया है कि उसके सैनिकों ने 211 यूक्रेनी सैनिट हिकानों को नश्ट कर दिया है।